जी हाँ दोस्तों, अगर आपका भी SBI यानी कि भारतीय स्टेट बैंक में खाता है तो यहाँ पर दो महत्वपूर्ण अपडेट निकल कर आ रहे हैं सभी SBI अकाउंट होल्डर्स के लिए। जरूर आपको जान लेनी चाहिए। एक अच्छी खबर है यानी कि गुड न्यूज है अगर आपका SBI में अकाउंट है तो, और एक अलर्ट निकल कर आ रहा है, चेतावनी है भारतीय स्टेट बैंक की तरफ से सभी कस्टमर्स के लिए। कुछ ऐसी बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना जरूरी है, अदरवाइज आपके बैंकिंग data लीक हो सकते हैं और आपका बैंक खाता हैक हो सकता है, आपके बैंक खाते में बैलेंस भी कट सकता है। और इसीलिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, ध्यान से समझिएगा, इस वीडियो को अंत तक पूरा जरूर देखेगा। पहली और अच्छी खबर की बात करें दोस्तों, मैं आपको अलर्ट बताने से पहले, चेतावनी जानने से पहले एक अच्छी खबर गुड न्यूज दे देता हूं कि अगर आपका SBI में खाता है तो सभी तरह के लोन सस्ते हो चुके हैं और आज से यानी कि 10 दिसंबर 2019 मंगलवार के दिन से ही लोन रेटें घट गई है। अगर आपने SBI से home loan ले रखा है यानी कि घर के लिए लोन ले रखा है, चाहे auto loan ले रखा हो, कार बाइक मोटरसाइकिल वगैरह किसी के भी लिए भारतीय स्टेट बैंक से अगर आपने लोन लिया हुआ है तो SBI ने अपनी एमसीएलआर रेट में 10 बेसिस पॉइंट की कटौती की है और इस कटौती के बाद स्टेट बैंक के होम, कार और अन्य एमसीएलआर लिंक्ड लोन जितने भी हैं वो सस्ते हो जाएंगे और ये नई रेटें आज से लागू हो जाएंगी। जीरो दशमलव दस प्रतिशत तक की कटौती हो चुकी है, जहां पहले आठ प्रतिशत थी लोन रेट, वो अब सात दशमलव नब्बे प्रतिशत ही रह गई है। तो पहले अच्छी खबर तो ये है। और दूसरा जो अलर्ट निकल कर आ रहा है दोस्तों, हमने आपको आज dls news के ऊपर मॉर्निंग के टुडे ब्रेकिंग न्यूज के अपडेट वाले वीडियो में भी बताया था कि दोस्तों बहुत बार ऐसा होता ना कि इसको सिंपली समझिए आप कि आप अपने स्मार्टफोन को चार्ज करते हो तो चार्जिंग पोर्ट कहां से लगाते हो, नीचे जो स्मार्टफोन के अंदर चार्जिंग पोर्ट होता है वहीं पर चार्जिंग केबल भी लगती है और वहीं पर कंप्यूटर से भी अपन कनेक्ट करते हैं उसको data ट्रांसफर करने के लिए, और उसमें एक ओटीजी पोर्ट भी लगाया जा सकता है यानी कि ओटीजी केबल भी लगा सकते हैं और उसकी मदद से हम स्मार्टफोन में पेन ड्राइव वगैरह हो गया या माउस कीबोर्ड वगैरह कुछ भी एक्सटर्नल हार्डवेयर एक्सेस कर सकते हैं। अब ये बात तो आप समझ गए, इसका मतलब ये भी पॉसिबल हो सकता है कहीं ना कहीं दोस्तों कि आपकी जो चार्जिंग केबल लगी हुई है वो चार्जिंग केबल आपके data को भी एक्सेस कर रही हो जिस समय आपका स्मार्टफोन चार्ज हो रहा हो। अगर आपने चार्जर, जिस चार्जर का आप इस्तेमाल कर रहे हो चार्ज करने के लिए, वो चार्जर सही जगह से नहीं लिया और अगर वो चार्जर किसी न किसी फ्रॉड कंपनी द्वारा बनाया गया तो ऐसे में ये पूरी पूरी संभावना बनती है और पॉसिबिलिटीज हैं कि आप जब चार्ज कर रहे हो उस दौरान ये पॉसिबल हो सकता है दोस्तों कि आपकी चार्जिंग केबल से चार्जर आपके data को भी एक्सेस कर रहा हो और अगर चार्जर के अंदर किसी तरह की ऐसी छोटी माइक्रोचिप लगी हुई है तो वो data कहीं ना कहीं दूसरी जगह ट्रांसफर हो रहे हो। ये सारा सिस्टम पॉसिबल है सिर्फ और सिर्फ एक डुप्लीकेट फेक चार्जर के द्वारा जो आपके स्मार्टफोन को चार्ज तो करेगा लेकिन उस दौरान आपके फोन की गैलरी, कॉन्टैक्ट लिस्ट वगैरह बैंकिंग एप्लीकेशंस को भी खदेड़ सकता है और ये पॉसिबल है। अब इससे बचने के लिए आपके पास दो ही तरीके हैं। एक तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना, हमेशा कंपनी के ऑफिशियल चार्जर का ही इस्तेमाल कीजिए जो कंपनी का ऑफिशियल आता है। अगर आपका सैमसंग का स्मार्टफोन है तो सैमसंग का ऑफिशियल चार्जर जो आप स्मार्टफोन खरीदे हो उस समय जो साथ में आता है उसी चार्जर का यूज करें। अदरवाइज वो अगर चार्जर खराब हो जाता है तो आप सैमसंग के ऑफिशियल शोरूम से ही नया चार्जर परचेज करें, क्योंकि दोस्तों चाइना से जो ये डुप्लीकेट चार्जर बन के आते हैं ये आपको हाई वोल्टेज में कम रेट्स में जरूर मिल जाएंगे, सस्ते में ये चार्जर मिल जाएंगे, लेकिन संभावना है कि वो चार्जर कहीं ना कहीं आपके स्मार्टफोन को खराब कर सकते हैं या आपके data को लीक कर सकते हैं। और इसके अलावा कहीं पर भी पब्लिक प्लेस में जो चार्जिंग स्टेशन होते हैं वहां से आप जितना ज्यादा हो सके स्मार्टफोन को कम चार्ज करने की कोशिश करें, अदरवाइज ना ही यूज करें तो ज्यादा बेहतर होगा। और अगर आप कहीं बाहर ट्रेवल वगैरह के लिए जाते हो तो इस दौरान आप अपना पावर बैंक या पोर्टेबल बैटरी साथ लेकर जा सकते हैं। आप देख सकते हैं भारतीय स्टेट बैंक ने ऑफिशियली ट्वीट किया कि think twice before you plug in your phone at charging station, यानी कि दो बार सोचिए आप किसी भी चार्जिंग स्टेशन पर अपने फोन को कनेक्ट करने से पहले। ध्यान रखिएगा जहां कहीं भी आपका स्मार्टफोन केबल से कनेक्ट हो रहा है उस दौरान पूरी पूरी संभावना कि आपके फोन से data कहीं पर भी जा सकते हैं। और इतना ही नहीं दोस्तों, आपकी सोशल मीडिया एप्लीकेशन के लॉगिन password वगैरह जितना भी आपके स्मार्टफोन के अंदर सेविंग data है वो सब लीक होने की संभावना रहती है। इसको लेकर बैंक ने कई तरह के सुझाव दिए हैं और कई बार ऐसा भी होता है कि आपके स्मार्टफोन में चार्जिंग स्टेशन के ऊपर चार्जर केबल के द्वारा ऐसे मालवेयर इंजेक्ट कर दिए जाते हैं जिनसे फिर आपके घर बैठे ही स्मार्टफोन के data को एक्सेस किया जा सकता है। बहुत बार ऐसे केसेज आते हैं और ऐसे में आपको सावधान रहने की जरूरत है। अच्छा, यहाँ पर एक बात और ध्यान देने वाली यह है दोस्तों कि भारतीय स्टेट बैंक ने जरूर अपने ग्राहकों को अलर्ट किया, लेकिन ये जरूरी नहीं कि आपका SBI में खाता है तो ही आप इन बातों का ध्यान रखें। अदरवाइज आप अपने स्मार्टफोन में चाहे किसी भी चीज को सिक्योर करना चाहते हो ना, चाहे आईसीआईसीआई बैंक, कोटक बैंक वगैरह किसी भी बैंक का आप इस्तेमाल कर रहे हो, या आपकी सोशल मीडिया साइट्स हो गई, या आपकी गैलरी के पर्सनल फोटोज हो गई, या आपकी कोई स्मार्टफोन में ऐसा कोई कॉन्टैक्ट लिस्ट में data है, किसी भी तरह के data को सेव रखने के लिए आप इन चीजों का जरूर ध्यान रखें। सिर्फ SBI अकाउंट होल्डर्स के लिए चीजें जरूरी नहीं है। ध्यान से समझ गए होंगे। उम्मीद है ये जानकारी आपको मिली होगी। इस वीडियो को लाइक जरूर करना और शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर। और हाँ, आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको सबसे अच्छी बैंकिंग सर्विस किस बैंक की लगती है। सरकारी बैंकों में या प्राइवेट बैंकों में सबसे बेस्ट सर्विस आपको कौन से बैंक की एक्सपीरियंस हुई, आप हमें नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा, हम जानना चाहेंगे। इस वीडियो को लाइक शेयर करके अगर आप DLS news पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि आप और हम आपस में जुड़े रहेंगे और रोजाना एक दूसरे के साथ काम की खबरें शेयर कर पाएंगे। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।